Hello and welcome back friends, कैसे हो आप सभी लोग। उम्मीद करता हूं कि सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों T10 matches में वापसी कर रहे हैं क्योंकि 12 बजे अभी कोई इंटरनेशनल मैच नहीं है, कोई बड़ा मैच नहीं है, तो T10 matches में हम वापसी करेंगे जहां पर हम ढेर सारा विन कर रहे थे। अब आज के दिन का जो पहला T10 match है जो कि LEM और BYB के बीच में खेला जाएगा, इसे हम डीपली कवर करेंगे। सारे प्लेयर्स के स्टेट्स अवेलेबल हैं, कौन सा प्लेयर बेहतर है कौन सा नहीं, इसके बारे में बात करेंगे। और साथ ही दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेस के बारे में भी डिस्कशन हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो छोटा सा वीडियो है, शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा जिससे आप एक अच्छा कॉम्बिनेशन तैयार कर सकें। दोस्तों मैं आपको जो अपना फाइनल अपडेट है वो Telegram पर प्रोवाइड कराता हूं, क्योंकि Toss के बाद अगर टीम में कोई चेंजेस होते हैं तो वो मैं आपको Telegram पर ही बता पाऊंगा। तो अगर आप लोग Telegram पर नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना, जो पहला लिंक है उस पर क्लिक करके Telegram को ज्वाइन कर लेना, या फिर आप चाहो तो सर्च कर सकते हो। सर्च करने के लिए बस इतना लिखिएगा FTH877, इसका इस्तेमाल करें और आप हमें Telegram पे ज्वाइन कर सकते हैं। हालांकि कुछ फेक चैनल मिलेंगे तो कोशिश करिएगा कि जिस चैनल पे 26,000 के आसपास सब्सक्राइबर्स हैं उस चैनल को आप ज्वाइन कर लें। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहले वेन्यू के बारे में। मैच होगा बेयर क्रिकेट ग्राउंड में। इस मैदान के बारे में अगर बात करें तो टोटल 28 मैचेस हो चुके हैं। 19 बार सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने मैच को विन किया है। सेकंड बैटिंग करना ज़्यादा आसान रहा है अभी तक इस मैदान के ऊपर, और पहले बैटिंग करने वाली टीम मात्र 9 मैचेस को विन कर पाई है। तो जो भी टीम सेकंड बैटिंग कर रही है थोड़ा सा उस पर ज़्यादा फोकस करिएगा। बाकी अभी हम यहाँ पर देख लेंगे कि कौन सी टीम ज़्यादा बेहतर है, जो टीम ज़्यादा अच्छी होगी उस पर भी हमारा थोड़ा सा फोकस ज़्यादा रहेगा। अब यहाँ से इस टूर्नामेंट के अंदर अगर देखा जाए कि कौन सी टीम ऐसी जो 80 कर रही है, 90 कर रही है, कौन सी टीम 100 प्लस कर रही है, जरा उस पर नज़र डालते हैं तो आप देखेंगे कि LEM की जो टीम है इसने पहले तो दोस्तों दोनों मैचेस को विन किया है, 2 मैच खेले हैं, दोनों मैचेस ये जीती है। अब इस टीम ने एक मैच में 126 का स्कोर किया, एक मैच में बनाया 98। तो कुल मिलाकर ये वो टीम है जो आपको 100 का आंकड़ा पार करके दे सकती है। अगर आप इनकी गेंदबाजी की बात करें तो दोस्तों गेंदबाजी में आप देखेंगे इन्होंने सामने वाली टीम से यहाँ पर 122 रन बनवा दिए थे और इस मैच में 96 का स्कोर इन्होंने सामने वाली टीम से बनवाया था। तो कुल मिलाकर ये वो टीम है जिसकी बल्लेबाजी तो अच्छी है लेकिन गेंदबाजी उतनी ज़्यादा बेहतर अभी तक देखने नहीं मिली है। तो आप इनके बल्लेबाजों पर थोड़ा सा फोकस करके चल सकते हैं। अब अगर हम बात करें BYB के बारे में तो स्टार्टिंग के 2 मैचेस हारी थी, फिर 2 मैचेस को उन्होंने विन किया है। इस टीम की दोस्तों बैटिंग उतनी ज़्यादा कुछ खास नहीं है, 70, 93, 87 और 85 का स्कोर आपको नजर आएगा। तो ये वो टीम है जो आपको 85 से लेकर 90 तक का स्कोर करके दे सकती है और ये टीम आपको 100 प्लस तक लेकर जा सकती है। लेकिन अगर आप इस टीम की गेंदबाजी की बात करें तो मिनिमम 7 विकेट ये आपको निकाल कर देगी, मिनिमम 7 विकेट आप ये मान के चलिएगा। BYB की गेंदबाजी काफ़ी हद तक बेहतर है, तो ये आप ध्यान में रख के ही अपना GL का कॉम्बिनेशन तैयार करिएगा। आगे बढ़ते हैं, अब दोनों टीमों के बारे में डिस्कशन करेंगे, लेकिन दोस्तों अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आता है, अगर आप चाहते हैं कि मैं लगातार वीडियोस अपलोड करता रहूं, तो आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि अगर लाइक नहीं करेंगे दोस्तों वीडियो अपलोड करने में मज़ा नहीं आता, ऐसा लगता है कि मेहनत बेकार जा रही है। तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करके बताओ कि वीडियो कैसा लग रहा है, अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर करो। अब इस वीडियो में दोस्तों अब सॉरी आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं यहाँ पे LEM के बारे में। तो पहला नाम रोमल बारकजई। रोमल बारकजई ने दोस्तों एक मैच में 34 का स्कोर किया, एक मैच में मात्र 6 रनों का स्कोर कर पाए। हालांकि गेंदबाजी करते हैं और वैसे T10 matches में मैक्सिमम प्लेयर गेंदबाजी करते हैं, लेकिन इनसे पिछले दोनों मैचेस में गेंदबाजी नहीं कराई गई। इससे पहले के सीजन की अगर बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ गेंदबाजी कर रहे थे ये, यहाँ पे 3 विकेट 1 विकेट निकाला था इन्होंने। तो टोटल इनके खाते में 11 मैचेस में 72 रन है, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं है। और 9 पारियों में इन्होंने 9 विकेट निकाले हुए हैं, जिसमें 2 मैचेस में ये पिछले दोनों मैचेस में इन्होंने ड्रीम टीम में जगह भी बनाई है। फिर इसके बाद नाम आता है रिजवान बाबर का। रिजवान बाबर 36, 30 और एक पारी 1 विकेट। दोस्तों मतलब गेंदबाजी की थी पहले मैच में। और रही बात इनकी बल्लेबाजी की, तो दोनों मैचेस में बल्लेबाजी अच्छी की है। तो ये प्लेयर आपकी टीम में कंफर्म जगह बनाएगा और पिछले दोनों मैचेस में ये ओपन करने आए थे। इनका लगभग 22 का एवरेज है और 10 विकेट इनके खाते में शामिल हैं। आप चाहो तो इन्हें अपना GL के अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन भी पिक कर सकते हो। दोस्तों वैसे देखा जाए तो इन्होंने पिछले मैच में गेंदबाजी नहीं की, लेकिन अगर गेंदबाजी करते हैं तो आपके स्मॉल लीग के लिए भी बहुत अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टन है ये। इसके बाद अगला नाम है मुदस्सर इकबाल का। मुदस्सर इकबाल दोनों मैचेस में फ्लॉप रहे, लेकिन दोस्तों दोनों मैचेस में गेंदबाजी की है। यहाँ एक ओवर की गेंदबाजी की थी, यहाँ 2 ओवर की गेंदबाजी की है। एक बार ड्रीम टीम में जगह बनाई है। इनका हाईएस्ट 47 का है और 2 विकेट हाईएस्ट ये निकाल चुके हैं। 11 पारियों में 7 विकेट इनके खाते में शामिल है। तो मुदस्सर इकबाल ये वो तीसरे प्लेयर हैं जो आपकी टीम में जगह बनाएंगे। नंबर 4 पर है दोस्तों कृष्णांत राजेंद्रन। इनको दोस्तों पहले मैच में बैटिंग करने का मौका नहीं मिला, दूसरे मैच में इन्होंने 8 रनों का स्कोर किया था। हालांकि उतना कुछ खास किया नहीं है। सामने वाली टीम का जो विकेट कीपर है वो भी टॉप ऑर्डर में ही बैटिंग कर रहा है, तो अभी हम थोड़ा सा ज़्यादा उस पर फोकस कर रहे हैं। बाकी अगर आप चाहो तो इन्हें डिफरेंशियल पिक के तौर पर GL में पिक करिएगा। इसके बाद दलजीत सिंह है। दलजीत सिंह ने दोनों मैचेस में 2-2 ओवर की गेंदबाजी की, ये प्लस पॉइंट होता है दोस्तों। अगर कोई गेंदबाज हमारे लिए 2 ओवर कंप्लीट कर रहा है तो उस पर हमें फोकस जरूर करना है। इन्होंने 2 पारियों में 4 ओवर प्लस 2 विकेट निकाले हैं, एक बार ड्रीम टीम में जगह बनाई और 40 इनका एवरेज पॉइंट है। इसके बाद सफ़ीर रहमान है। सफ़ीर रहमान एक ओवर की गेंदबाजी की थी, अगले मैच में उन्होंने गेंदबाजी नहीं की, तो इसीलिए अभी हमारी टीम में जगह नहीं बना रहे हैं ये। और इन्होंने वैसे देखा जाए तो 10 मैचेस में 7-8 विकेट निकाले हुए हैं और पिछले दोनों मैचेस में इन्हें ड्रीम टीम में जगह नहीं मिलाई। इसके बाद तुषिता रत्ना नायिका है, इन्होंने दोस्तों दोनों मैचेस में गेंदबाजी की है। अब ये प्लेयर एक ऐसा है दोस्तों, इसे दोनों मैचेस में गेंदबाजी की पर विकेट नहीं मिला, लेकिन ये GL में आपके लिए बहुत अच्छा पिक बनेगा अगर 2 ओवर कंप्लीट कर रहा है तो। दोस्तों 2 ओवर कंप्लीट करने की वजह से आप चाहें तो इन्हें टीम में पिक कर सकते हो। हालांकि अभी पिछले दोनों मैचेस में विकेट नहीं मिले तो कोई भी इन्हें टीम में शामिल नहीं कर रहा है। अगर आप थोड़ा बड़ा कॉन्टेस्ट खेल रहे हैं, बड़े मेंबर से कॉन्टेस्ट खेल रहे हैं, तो वहाँ पर रिस्क ले सकते हो। लेकिन अगर हम बात करें 2 मेंबर या फिर 3 मेंबर या 4 मेंबर तक की, तो वहां पर इन्हें लेना थोड़ा सा रिस्की हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगला नाम है बाला गणेश रमेश कुमार का। दोस्तों पहले मैच में चौथे नंबर पर बैटिंग की थी इन्होंने, दूसरे मैच में आए थे 8वें नंबर पर बैटिंग करने के लिए, तो इनका बैटिंग में डाउन ऊपर हो सकता है। इन्होंने दोनों मैचेस में 2-2 ओवर की गेंदबाजी की है और 2 विकेट इनके खाते में शामिल हो चुके हैं। दोनों बार ड्रीम टीम में जगह बनाई और 50 इनका एवरेज पॉइंट है। इसके बाद अगला नाम है अक्षय गुप्ता का। इन्होंने लास्ट मैच में 42 रनों का स्कोर किया, लेकिन बैटिंग डाउन था 9 नंबर पे। 9वें नंबर पर बैटिंग करने आए थे, एक मैच में 42 रनों का स्कोर किया है। और दोस्तों इन्होंने T20 matches खेले हुए हैं जिसमें इनका 36 का एवरेज है। इसके बाद अजीज़ भट्टी हैं। अजीज़ भट्टी ने यहाँ पे एक ओवर की गेंदबाजी की, इस मैच में गेंदबाजी नहीं की थी। टोटल 6 पारियों में 6 ओवर डाले हैं जिसमें मात्र 1 विकेट इन्हें मिला है और बैटिंग से इनका 19 का एवरेज है। और लास्ट में अंकित तोमर है, इन्होंने 1 विकेट निकाला है, 1 रन का स्कोर किया था, बाकी इनके खाते में 4 विकेट शामिल है। इस टीम की तरफ से जो इंपॉर्टेंट पिक है वो मैं आपको दिखा देता हूं। तो पहला नाम आप देखेंगे बाला गणेश रमेश कुमार का है। दोस्तों ये एक अच्छे पिक है आपके लिए। इसके बाद आप इन्हें GL में ट्राई करिएगा तुषिता रत्ना नायक को, या फिर किसी बड़े कॉन्टेस्ट में। फिर इसके बाद दलजीत सिंह दूसरे प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं स्मॉल लीग के लिए। फिर आते हैं दोस्तों यहाँ से मुदस्सर इकबाल तीसरे प्लेयर हैं, चौथे प्लेयर है रिजवान बाबर और पांचवें जो प्लेयर है हमारे पास में वो है रोमल बारकसे। ये 5 प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे स्मॉल लीग के लिए। अब हम बात करते हैं दोस्तों दूसरी टीम के बारे में। तो दूसरी जो टीम है वो है BYB। तो यहाँ से जो पहला नाम है दोस्तों वो है इंद्रन का, एस इंद्रन ने, जो कि टीम के विकेट कीपर भी हैं। जैसा मैंने आपको बताया था कि इस टीम का विकेट कीपर टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर रहा है, तो अभी हम इन पे ज़्यादा फोकस करेंगे। इन्होंने 2 मैचेस में अच्छी बैटिंग भी की है और 9 मैचेस में 72 रन और 28 इनका हाईएस्ट स्कोर है, जिसमें 3 बार ये ड्रीम टीम में जगह बना चुके हैं। 37 इनका एवरेज पॉइंट है। इसके बाद अगला नाम है दोस्तों अरिथरन वसीकरण का। अरिथरन वसीकरण ने दोस्तों देखा जाए तो T20 matches खेले हुए हैं और यहाँ अगर हम T10 की बात करें तो 2 विकेट आपको यहाँ नजर आएंगे। यहाँ विकेट नहीं मिला, यहाँ पर विकेट नहीं मिला, यहाँ पर भी विकेट नहीं है। और वैसे बैटिंग काफ़ी हद तक ठीक कर लेते हैं। 15 मैचेस में 265 रन, 29 का एवरेज है और 15 मैचेस में 26 ओवर की गेंदबाजी में 7 विकेट ये निकाल चुके हैं और 2 बार इन्होंने ड्रीम टीम में जगह बनाई है। फिर इसके बाद दोस्तों राजकुल सिंघम है। राजकुल सिंघम की अगर बात करें तो इन्होंने 33 का स्कोर किया, यहाँ 25 रन किए थे। राजकुल सिंघम दोस्तों टीम के लिए एक अच्छे पिक है और वैसे इनका रिकॉर्ड देखें तो 12 पारियों में 6 विकेट और 18 का एवरेज बैटिंग से है और 4 में से 3 बार ये ड्रीम टीम में जगह बना चुके हैं। अभी आपके लिए टॉप 3 जो हैं ये तीनों ही अच्छे पिक हैं।
हालांकि दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा, राजकुल सिंघम को स्टार्टिंग में 7वें नंबर पर बैटिंग कराई गई थी, आखिरी जो मैच खेला था उसमें आए थे नंबर 3 पर बैटिंग करने के लिए। ये दोस्तों बैटिंग ऑर्डर पर भी आपको फोकस करना है। फिर इसके बाद दोस्तों यहाँ से है एम कुमार महेंद्रन। एम कुमार महेंद्रन ने यहाँ एक ओवर की गेंदबाजी की, यहाँ 28 रन किए थे जब ओपन करने आए थे, यहाँ 6 रन किए, यहाँ पर 19 रन किए। जब ओपन करने आए थे तब अच्छा खेला है। अगर ओपन करते हैं तो आप इन्हें पिक कर सकते हो। 7 विकेट इन्होंने टोटल अभी तक निकाले हुए हैं और सभी 4 मैचेस में इन्हें ड्रीम टीम में जगह मिली है। इसके बाद यहाँ पे दोस्तों तवीकरण, यहाँ पे अरिथरन है, इन्होंने 2 ओवर की गेंदबाजी की, 1 विकेट निकाला, 2 ओवर की गेंदबाजी 2 विकेट है, यहाँ 1 विकेट है, यहाँ 2 विकेट है। ये जीएल स्मॉल लीग सभी में कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए बहुत अच्छी चॉइस है। तो टी अरिथरन को आप अपनी टीम में पिक करेंगे, साथ में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। इसके बाद अगला नाम है दोस्तों यहाँ से पकीथरन प्रभा का, इन्होंने यहाँ पे कोई विकेट नहीं निकाला, 1 विकेट यहाँ इनके खाते में शामिल है। 6वें से लेकर 5वें नंबर पर बैटिंग करते हुए आपको दिख जाएंगे और लगभग हर एक मैच में मिनिमम 1 विकेट निकाल रहे हैं। 3 बार ड्रीम टीम में जगह बना चुके हैं। एवरेज स्कोर 9 का एवरेज और 13 विकेट अभी तक निकाल चुके हैं 15 पारियों में। इसके बाद यहाँ पे जे मानी है, इन्होंने दोस्तों कुछ खास नहीं किया, इनको अवॉइड करना है अभी आपको। इसके बाद श्रीकांत जो है, इन्होंने यहाँ पे 2 विकेट निकाले थे, यहाँ 1 ओवर की गेंदबाजी की और मैक्सिमम मैचेस में 1 ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं। 10 पारियों में 15 ओवर डाले, तो इससे भी आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि मैक्सिमम मैचेस में इन्होंने मात्र 1 ओवर ही अपनी टीम को डाल कर दिया है। यहाँ पे 2 बार ड्रीम टीम में शामिल हो चुके हैं, 27 इनका एवरेज पॉइंट है। संजीवन विघ्नेश दोस्तों यहाँ देखिएगा, स्टार्टिंग के 2 मैचेस में गेंदबाजी नहीं मिली, लास्ट के 2 मैचेस में गेंदबाजी मिली थी, दोनों में अच्छा किया था। बहुत कम लोग टीम में रख रहे हैं, लेकिन आप रख सकते हैं, आपको फ़ायदा मिल सकता है। और जो लास्ट के दोनों मैचेस में इन्होंने स्कोर किया है वो आप देखिएगा, दोनों में ड्रीम टीम में जगह बनाई। इसके बाद इनोक है, दयानंदन को दोस्तों कुछ करने का मौका नहीं मिला और ना ही यहाँ पे जगन दिनुशन को भी कुछ करने का मौका मिला। तो ये दोनों प्लेयर वैसे भी आपकी टीम में फिट नहीं बैठेंगे। तो इस टीम की तरफ से इंपॉर्टेंट पिक संजीवन विघ्नेश पहला नाम। इसके बाद दोस्तों जो अगला नाम आता है यहाँ से प्रकीतरन प्रभा का, दूसरा ये आपके साथ प्लेयर है। तीसरा है थवीकरण अरिथरन, ये तीसरा ऐसा प्लेयर है जो आपकी टीम में जगह बनाएगा। एम कुमार को आप पिक कर सकते हो अगर ओपन करने आ जाते हैं फिर से तो। इसके बाद अगला नाम है दोस्तों आप जिसे अपनी टीम में पिक करेंगे वो है अरिथरन वसीकरण का, और लास्ट में आप एस इंद्रन को अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। तो ये 5-6 प्लेयर जो आपकी टीम में जगह बनाएंगे। अब दोस्तों आ जाइए सीधे MyFab11 application पर, जहां पर आप इजीली विन कर रहे हैं। बहुत सारे लोग बहुत ज़बरदस्त विन कर रहे हैं, आप लोगों के लगातार स्क्रीनशॉट्स मिलते रहते हैं, मज़ा आता है। हालांकि दोस्तों मैं उतना फ्री रहता नहीं हूँ कि मैं आपको टाइम निकाल के जल्दी से अपने स्क्रीनशॉट शेयर कर दूँ, लेकिन लेकिन दोस्तों बड़ा मज़ा आ रहा है आप लोगों की विनिंग देख के MyFab11 पे। लिंक डिस्क्रिप्शन पे, जो लोग नहीं है वो अभी आ जाइएगा। और एशिया कप पे एक ज़बरदस्त ज़बरदस्त आपके लिए डिपॉजिट ऑफर स्टार्ट करेंगे, मज़ा आएगा आपको, मतलब डिपॉजिट गिव अवे स्टार्ट करेंगे। अब यहाँ पे देखिएगा, एस इंद्रन विकेट कीपर हैं, आर बाबर को टीम में रखा हुआ है, ए वसीकरण अभी मेरा वाइस कैप्टन है, हालांकि मैं चेंज करूंगा, मैं Toss के बाद प्लेइंग 11 के अकॉर्डिंग वाइस कैप्टन चेंज करूंगा, ध्यान रखना। आर बारकजई, इसके बाद कैप्टन अरिथरन है, एम इकबाल, और यहाँ पे राजकुल सिंघम को टीम में रखा है, यहाँ पे दलजीत सिंह टीम में है, एस विघ्नेश, इसके बाद दोस्तों यहाँ पे रमेश कुमार है, और लास्ट में आर प्रभा हमारी टीम में जगह बना रहा है। और यही कुछ आपको मिल जाएगा Dream11 पर भी। यहाँ पे देखिएगा कोई बड़ा चेंज नहीं है, सेम टू सेम टीम आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगी। तो आने वाली वीडियोस के लिए आप लोग हमें सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बने रहिएगा मेरे साथ में। आप लोगों से फिर मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।